हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में कौटिल्य जीएस का बिहार पुलिस का प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन देखने वाले हैं। तो चलिए बिल्कुल बिना देरी करते हुए इसे स्टार्ट करते हैं। बाकी सब्सक्राइब ये सब करना होगा तो कर लीजिएगा। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन दिया गया है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान है? अनुच्छेद उनचालीस ए में। ऑप्शन नंबर बी। राष्ट्रपति का अभिभाषण तैयार किया जाता है। राष्ट्रपति का अभिभाषण तैयार किया जाता है प्रधानमंत्री और उनके मंत्रिमंडल के द्वारा अनुच्छेद सतासी अनुच्छेद सतासी के तहत। और राज्यपाल का भाषण अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन का तात्पर्य है कि वह राज्य संचालित होता है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन का तात्पर्य है कि वह राज्य संचालित होता है प्रधानमंत्री। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन का तात्पर्य है कि वह राज्य संचालित होता है तो राज्य के राज्यपाल के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी, राज्य के राज्यपाल के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है फोर, संसदीय प्रणाली में कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान कौन होता है? संसदीय प्रणाली में कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान कौन होता है? तो होता है प्रधानमंत्री। आप लोग थोड़ा फास्ट आंसर देने का प्रयास करिएगा क्योंकि नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट जल्द ही अपलोड करेंगे हम। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, औपचारिक प्रधान राष्ट्रपति होता है अनुच्छेद तिरपन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के जजों का वेतन किससे आहरित होता है? सर्वोच्च न्यायालय के जजों का वेतन किससे आहरित होता है? संचित निधि से। Option number C. Next question है, कार्यपालिका न्यायालय के पृथक्करण का सिद्धांत संविधान के किस भाग में वर्णित है? कार्यपालिका और न्यायपालिका, कार्यपालिका न्यायपालिका के पृथक्करण का सिद्धांत संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो हो जाएगा भाग चार में। भाग चार में क्या है? डीपीएसपी है। ऑप्शन हो जाएगा सी, नीति निर्देशक तत्व। किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद पचास में है। अनुच्छेद पचास में है। निर्वाचन आयुक्त की सेवा शर्तें तथा कार्यकाल निश्चित करता है। निर्वाचन आयुक्त की सेवा शर्तें तथा कार्यकाल निश्चित करता है। यह निश्चित कौन करता है? तो संसद। Option number B. निर्वाचन आयुक्त निर्वाचन की जो चर्चा है भाग पंद्रह में है, अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से लेकर तीन सौ उनतीस, तीन सौ उनतीस। मतदान की जो आयु है इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कब कर दिया गया था? इकसठवां संविधान संशोधन नाइनटीन एटी नाइन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर है एट, किस संवैधानिक संशोधन ने मूलभूत अधिकारों के ऊपर निदेशक सिद्धांत का आधिपत्य दिया? किस संवैधानिक संशोधन ने मूलभूत अधिकारों के ऊपर निदेशक सिद्धांत का आधिपत्य दिया? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बयालीसवां संविधान संशोधन।
पंद्रहवां संविधान संशोधन के द्वारा हाई कोर्ट का जो कार्यकाल था साठ वर्ष से बढ़ा करके बासठ वर्ष कर दिया गया। हाई कोर्ट के न्यायाधीश जो होते हैं उसका कार्यकाल साठ से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? अकबर का राज्याभिषेक पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। कहाँ? पंजाब के कलानौर में, ऑप्शन नंबर ए। किस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की? किस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की? यह हो जाएगा कन्नौज या फिर बिलग्राम का युद्ध। कब हुआ था? पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में। कालिंजर का युद्ध जो किया था हुमायूं ने पंद्रह सौ इकतीस में। दोहरिया का युद्ध जो किया था हुमायूं ने पंद्रह सौ दोहरिया का युद्ध पंद्रह सौ बत्तीस में, पंद्रह सौ बत्तीस में। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस में। यह सब हुमायूं के बारे में बता रही हूँ मैं। मच्छीवाड़ा या फिर सरहिंद का युद्ध यह हुआ था पंद्रह सौ पचपन में, पंद्रह सौ पचपन में। ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को स्थानांतरित किया? शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों का स्थानांतरित किया? बताइएगा। पुरंदर की संधि, ऑप्शन नंबर सी, पुरंदर की संधि। पुरंदर की संधि कब हुआ था? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। किसके साथ? जय सिंह के साथ, जय सिंह के साथ। शिवाजी की मृत्यु कब हुआ था? सोलह सौ अस्सी ईस्वी में, सोलह सौ अस्सी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, जन्म कब हुआ था ये भी बताइएगा आप लोग। जन्म शिवाजी का कब हुआ था? गोविंद महल जो हिंदू वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है स्थित है। गोविंद महल जो हिंदू वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है यह स्थित है। गोविंद महल जो है यह कहाँ स्थित है? दतिया, खजुराहो, ओरछा या फिर ग्वालियर। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दतिया में। नेक्स्ट है, टीपू सुल्तान की मृत्यु सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में कहाँ हुई थी? टीपू सुल्तान की मृत्यु सत्रह सौ निन्यानवे में कहाँ हुई थी? श्रीरंगपट्टनम में, ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पे बात आई है तो ध्यान रखिएगा, सत्रह सौ सड़सठ से लेकर के उनहत्तर तक प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, यह समाप्त हुआ था मद्रास की संधि के तहत। दूसरा जो हुआ था आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से चौरासी के बीच, यह समाप्त हुआ था मंगलौर की संधि के तहत सत्रह सौ नब्बे से लेकर के सत्रह सौ बानवे तक। तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध चला था, यह श्रीरंगपट्टनम की संधि के तहत समाप्त हुआ था। और हैदर अली की जो मृत्यु हुआ था द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय में ही सत्रह सौ बिरासी में ही हुआ था। सत्रह सौ निन्यानवे में चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध और इसी समय टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर है। वांडीवास का युद्ध हुआ था सत्रह सौ साठ ईस्वी में, अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को पराजित किया था। बेदरा का युद्ध भी ध्यान रखिएगा, सत्रह सौ उनसठ में अंग्रेजों ने डचों को पराजित किया था। डच भारत में कब आए थे?
डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1603 में हुआ था और डच भारत 1605 ईस्वी में आया था। क्वेश्चन नंबर चौदह, गांधी का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा हुआ था? कौन नहीं जानता है गांधी का चंपारण सत्याग्रह 1917 तिनकठिया पत्ती से, ऑप्शन नंबर बी। निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? अरविंद घोष। अरविंद घोष। निष्क्रिय विरोध का सिद्धांत का प्रतिपादन अरविंद घोष। वंदे मातरम पत्रिका, वंदे मातरम पत्रिका किसकी है? अरविंद घोष की है। बिहार बंगाल से अलग हुआ। बिहार बंगाल से अलग हुआ, कब अलग हुआ था? देखिए 19 जुलाई 1905 को, मैं कई बार बता चुकी हूँ, 19 जुलाई 1905 को घोषणा की गई थी, घोषणा की गई थी। 16 अक्टूबर 1905 को, 16 अक्टूबर 1905 को लागू कर दिया गया था। इस दिन शोक दिवस मनाया गया था। रक्षा रक्षाबंधन दिवस रविन्द्रनाथ टैगोर ने मनाने के लिए कहा था। दिसंबर 1911 ईस्वी में लॉर्ड हार्डिंग के समय इसे बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया। 22 मार्च 1912 को, 22 मार्च 1912 को बंगाल से बिहार जो है अलग हो गया, ऑप्शन नंबर बी। और 22 मार्च को ही बिहार दिवस मनाया जाता है। और 1 अप्रैल 1936 को, 1 अप्रैल 1936 को बिहार से उड़ीसा अलग हुआ, बिहार से उड़ीसा अलग हुआ। और झारखंड के बारे में तो जानते ही होंगे, 15 नवंबर 2000 को झारखंड बिहार से अलग हुआ। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शोक दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय शोक दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय शोक दिवस, शोक दिवस तो महात्मा गांधी की मृत्यु के दिन शोक दिवस नहीं, शहीद दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय शोक दिवस मनाया जाता है बंगाल विभाजन लागू होने के दिन, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर है, कोई कंफ्यूजन ना रखें। बंगाल विभाजन लागू होने के दिन 16 अक्टूबर 1905 को शहीद दिवस मनाया जाता है महात्मा गांधी की मृत्यु के दिन। मैं भी अभी कंफ्यूज हो सकती थी, चलिए ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 18, कांग्रेस का विभाजन कब हुआ था? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सात में सूरत अधिवेशन, रास बिहारी घोष इस अधिवेशन की अध्यक्षता किया था। सूरत अधिवेशन में कांग्रेस विभाजन हो गया था गरम दल और नरम दल में। एक हुआ था 1916 में लखनऊ अधिवेशन में अंबिका चरण मजूमदार इस अधिवेशन की अध्यक्षता कर रहे थे। असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? Lord Chelmsford. Lord Chelmsford 1916 से लेकर के 1916 से लेकर के 1921 रॉलेट एक्ट की घटना, जलियांवाला की घटना, असहयोग आंदोलन और एक खिलाफत आंदोलन, यह सब लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय में ही स्टार्ट हुआ था। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर है।
और इरविन के समय जो हुआ था, इरविन के समय यह हुआ था गोलमेज सम्मेलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन, दांडी यात्रा, यह सब इरविन के समय में हुआ था। क्वेश्चन नंबर है उन्नीस, चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन शामिल थे? चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन शामिल थे? राजेंद्र प्रसाद व Anugrah Narayan Singh. Option number C, option के अकॉर्डिंग सी नंबर बिल्कुल राइट आंसर है। असहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ था एक अगस्त 1920 को। ये क्यों छोड़े, आप लोग को रिवीजन हो जाएगा। एक अगस्त 1920 को। पाँच फरवरी 1922 को, पाँच फरवरी 1922 को चौरी चौरा हत्याकांड हुआ था, जिस कारण से बारह फरवरी 1922 को इसे वापस लेना पड़ा। ध्यान रखेंगे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1938 का अधिवेशन किस शहर में हुआ? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ अड़तीस का अधिवेशन किस शहर में हुआ था? उन्नीस सौ अड़तीस के अधिवेशन को हरिपुरा अधिवेशन के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि यह हरिपुरा में हुआ था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस कर रहे थे। सुभाष चंद्र बोस किए थे। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर है। बांकीपुर पटना में उन्नीस सौ बारह में हुआ था, उन्नीस सौ बारह में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नदी के अपरदन से बनी स्थलाकृति है, और ये भी यहाँ पे ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ उनचालीस त्रिपुरी अधिवेशन, त्रिपुरी अधिवेशन, त्रिपुरी जो है यह शायद मध्य प्रदेश में है, त्रिपुरी मध्य प्रदेश, हरिपुरा गुजरात में है। इस अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र देने के बाद राजेंद्र प्रसाद ने किया था। क्वेश्चन यह पूछा जाता है राजेंद्र प्रसाद ने। पटाभी सीतारमैया, ये सब कहानी तो जानते ही होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नदी का अपरदन से बनी स्थलाकृति है, नदी के अपरदन से बनी स्थलाकृति कौन सा है बताइएगा। नदी के अपरदन से बनी स्थलाकृति यह कहलाएगा गार्ज। क्या कहलाएगा? गार्ज। अपरदन से पूछा जाए तो गार्ज हो जाएगा। निक्षेपण अगर होता तब डेल्टा हो जाता, बाढ़ का मैदान होता, प्राकृतिक तटबंध होते, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस, भी आकार की घाटी नदी के द्वारा ही गार्ज नदी ही निर्माण करता है, गार्ज का निर्माण। छिपरिका, जलप्रपात, अवनमन कुंड, इस आकार की घाटी, गोखुर झील, संप्राय मैदान, ये सब का निर्माण नदियों के द्वारा ही किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित से कौन एक ठंडी जलधारा है? और अभी हमने जो भी बताया, चाहे वो भी आकार की घाटी हो, गार्ज हो, कैनियन हो, छिपरिका हो, जलप्रपात हो, अवनमन कुंड हो, इस आकार की घाटी हो, गोखुर झील हो, संप्राय मैदान हो, यह सब नदी के अपरदन से निर्मित होता है। वही नदी के निक्षेपण से डेल्टा का निर्माण, बाढ़ का मैदान, प्राकृतिक तटबंध का निर्माण होता है।
I hope clear हो गया होगा। निम्नलिखित नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक ठंडी जलधारा है? क्यूरोसियो जो है यह गर्म जलधारा है, कहाँ का? प्रशांत महासागर का। गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधारा है, कहाँ का? अटलांटिक महासागर का। रेनेल जो है यह भी गर्म गर्म जलधारा है, कहाँ का? अटलांटिक महासागर का। लेब्राडोर अटलांटिक महासागर का ठंडी जलधारा है, अटलांटिक महासागर का ठंडी जलधारा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। दस डिग्री चैनल पृथक करता है, दस डिग्री चैनल पृथक करता है, बताइएगा। अंडमान को निकोबार द्वीप से, श्रीलंका और भारत को पाक जलडमरूमध्य, लक्षद्वीप को मालदीव से, लक्षद्वीप को मालदीव से नाइन डिग्री चैनल, अंडमान को म्यांमार से कोको चैनल, कोको चैनल। जल के आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? जल के आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो यह नदी है अमेजन, ऑप्शन नंबर डी। और यांगसी क्यांग जो नदी है, यांगसी क्यांग नदी एशिया की सबसे लंबी और चौड़ी नदी है, जबकि भारतीय उपमहाद्वीप की सबसे लंबी लंबी और चौड़ी नदी कौन सा है? तो यह ब्रह्मपुत्र है, ब्रह्मपुत्र है। हालांकि ब्रह्मपुत्र की लंबाई गंगा के अपेक्षा भारत में कम है। क्वेश्चन नंबर है पच्चीस, वोल्गा नदी कहाँ गिरती है? वोल्गा नदी कहाँ गिरती है? और सबसे लंबी नदी जो विश्व में है यह नील है। वोल्गा नदी कहाँ गिरती है? तो यह गिरती है कैस्पियन सागर के एक समान समय पर। यहाँ पे ये भी बताइएगा कैस्पियन सागर से संबंधित सबसे बड़ा लवणता वाला सागर कौन सा है? बताइएगा सबसे बड़ा लवणता वाला सागर कौन सा है? तो यह है कैस्पियन सागर, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। और सबसे लवणीय झील कौन सा है? वॉन झील है, वॉन झील है, कहाँ में है? तुर्की में। एक समान समय पर तूफान आने वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? एक समान समय पर तूफान आने वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा आइसोब्रांट कहलाता है, आइसोब्रांट। भूकंपीय क्षेत्र को मिलाने वाली रेखा आइसोसिस्मल, आइसोनिफ बादल, आइसोहेलाइन, आइसोहेलाइन हो जाएगा समुद्री लवणता को मिलाने वाली रेखा। एक फिर से गौर करिएगा, आइसोब्रांट हो जाएगा समान तूफान आने वाला, आइसोसिस्मल भूकंपीय क्षेत्र, आइसोनिफ बादल, आइसोहेलाइन समुद्री लवणता। भारत के किस राज्य की सीमा नेपाल, भूटान और चीन तीन देशों से मिलती है? नेपाल, भूटान और चीन से किसका मिलता है सीमा? सिक्किम का, ऑप्शन नंबर डी। पश्चिम बंगाल का सीमा मिलता है बांग्लादेश, बांग्लादेश और नेपाल से भी सीमा लगता है और भूटान से, भूटान से। नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश से जो सीमा लगता है एक तो हो जाएगा भूटान, उसके बाद चीन और मेघालय, मेघालय।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिनकोना के वृक्ष किस वन में पाए जाते हैं? सिनकोना के वृक्ष किस वन में पाए जाते हैं? विषुवतीय वन। विषुवतीय वन। सिनकोना के वृक्ष किस वन में पाए जाते हैं? विषुवतीय वन। और शीतोष्ण कटिबंधीय कोनधारी वन पाए जाते हैं, भूमध्य सागरीय वन। सिनकोना के वृक्ष क्लोरोक्वीन जो कि मलेरिया के उपचार में। किस प्राकृतिक प्रदेश को गर्म पेटी के रूप में जाना जाता है? किस प्राकृतिक प्रदेश को गर्म पेटी के रूप में जाना जाता है? विषुवतीय प्रदेश। विश्व विश्व की कहवा मंडी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? विश्व की कहवा मंडी के नाम से साओ पोलो प्रसिद्ध है। यह कहाँ है? तो यह है ब्राजील में। ब्राजील में रियो डी जेनेरो में उन्नीस सौ बानवे में क्या हुआ था? पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। बैंक नोट प्रेस कहाँ स्थित है? बैंक नोट प्रेस कहाँ स्थित है? देवास में। देवास। सार्वजनिक क्षेत्र से तात्पर्य है। सार्वजनिक क्षेत्र से तात्पर्य है वाणिज्य एवं व्यापार पर सरकार का स्वामित्व। वाणिज्य एवं व्यापार पर सरकार का स्वामित्व, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, भारत में कर्मचारियों के महंगाई भत्ते के निर्धारण का आधार क्या है? भारत में कर्मचारियों के महंगाई भत्ते का निर्धारण का आधार क्या है? यह हो जाएगा उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मूल आधार है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मूल आधार क्या है? तो निरपेक्ष लाभ तथा तुलनात्मक लाभ दोनों। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो यह स्थित है मनीला में, ऑप्शन नंबर बी। यदि राजकोषीय घाटे से ब्याज भुगतान निकाल दिया जाए तो शेष बराबर होगा, शेष बराबर प्राथमिक घाटे के, प्राथमिक घाटे के। खुले बाजार की क्रियाएं निम्नलिखित में से किस नीति का अंग है? खुले बाजार की क्रियाएं निम्नलिखित में से किस नीति का अंग है? तो यह हो जाएगा साख नीति। राजकोषीय नीति कर निर्धारण करती है। बिहार में अब तक सर्वाधिक बार किस मुख्यमंत्री के काल में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ? किसके समय काल में सर्वाधिक राष्ट्रपति शासन लागू हुआ? भोला पासवान शास्त्री। बिहार के मुंगेर जिला के खड़गपुर के पहाड़ी पर कई गर्म जल के झरने हैं, जिनमें सबसे गर्म कौन सा है? सीताकुंड, रामेश्वरम कुंड, लक्ष्मण कुंड, दृष्टि कुंड, I think यह ऋषि कुंड, यह सभी के सब कहाँ हैं? तो यह सब के सब मुंगेर में है। और सबसे गर्म जो कुंड है यह है लक्ष्मण कुंड। लक्ष्मण कुंड। ऐसे भी लक्ष्मण जो थे यह गर्म मिजाज के थे, इस तरह से याद रखिएगा। तो लक्ष्मण कुंड हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बेमेल पहचान कीजिए। राजगीर पशु विहार, राजगीर पशु विहार नालंदा में है। गौतम बुद्ध पशु विहार गया में है। मैंने एक बिहार से संबंधित पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर अपलोड किया है, आप लोग फास्ट तरीके से उसे देख लेंगे। कांवर झील पक्षी विहार बेगूसराय, यह भी सही है।
उधवा झील पश्चिम बिहार या कटिहार या गलत दिया गया है। उधवा झील पश्चिम बिहार, कटिहार या गलत दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी। उधवा झील पश्चिम बिहार जो है यह साहेबगंज में है, साहेबगंज में है, बिहार में यह नहीं है। क्वेश्चन नंबर 41, हाल ही में वायुसेना द्वारा पूर्वोत्तर भारत में प्रलय अभ्यास का आयोजन करने की घोषणा की है। वायुसेना का पूर्वी कयान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Option number A Shillong. चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि होंगे। चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि कौन थे? मिस्र के राष्ट्रपति Abdel Fattah al Sisi. Option number B. राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2023 की थीम क्या है? राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी, इसका थीम क्या है? वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम। वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम। ऑप्शन नंबर बी। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के तहत कितनी पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है? प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के तहत कितनी पुरस्कार राशि? 1 लाख। केंद्र सरकार द्वारा कुश्ती महासंघ का कामकाज देखने के लिए किसकी अध्यक्षता में ओवरसाइट समिति का गठन किया गया? Mary com. डायनामाइट बनाने में किस द्रव का प्रयोग किया जाता है? डायनामाइट बनाने में किस द्रव का प्रयोग किया जाता है? नाइट्रोग्लिसरीन। रक्त ग्लूकोज स्तर समानतः व्यक्त किया जाता है। यह सब क्वेश्चन पहले वाले प्रैक्टिस सेट में आ चुका है। रक्त ग्लूकोज स्तर समानतः ग्राम प्रति लीटर में। रेलगाड़ी जब स्टेशन पर पहुंचती है तो वह अपनी स्वाभाविक ध्वनि आवृत्ति से बदलती हुई लगती है, इसका कारण है। यह भी पिछले वाले प्रैक्टिस सेट में आ चुका है। डॉप्लर प्रभाव, ये तो सारा रिवीजन हो रहा है। जनन ग्रंथि से प्रोजेस्टेरोन हार्मोन, पीयूष ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन, अग्नाशय से इंसुलिन, अधिवृक्क से क्रिटिसोन। ल्यूमेन किसका मात्रक है? ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स का। क्वेश्चन रिपीट अब यहाँ से हो रहा है, पिछले वाले प्रैक्टिस सेट से ही दिया गया है, कोई नहीं। भंजन, भंजन प्रक्रिया पेट्रोलियम, प्रगलन ताम्र, हाइड्रोजनीकरण खाद्य वसा, वलनीकरण रबड़। ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किस एक के लिए केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है? पौधे की जड़ों से जल का इसके पर्ण समूह की ओर बढ़ना, यह सब आ चुका है, इसलिए थोड़ा फास्ट निकल जाते हैं। किसी पिंड के उस गति को क्या कहते हैं जिसके कुछ समय के अंतराल के बाद पुनरावृत्ति होती रहती है? इसे कहते हैं पीरियोडिक आवधिक गति। Option number B, periodic motion. फलों का मधुर मीठा स्वाद किसके कारण होता है? फ्रक्टोज के कारण। नेक्स्ट है, किसी द्रव किसी द्रव पृष्ठ तनाव का कारण है। किसी द्रव पृष्ठ तनाव का कारण है अणुओं के मध्य ससंजक बल। Option number B. कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन सी गैस प्रयोग में आती है? एसिटिलीन। यह सब हो चुका है। केसर होता है सूखा मिश्रण। केसर होता है सूखा मिश्रण बीज और कलियों का। पृथ्वी के केंद्र पर गुरुत्व का मान होता है तो शून्य होता है, शून्य होता है। Option number C. जब सरल लोलक का आयाम बढ़ाया जाता है तो इसका आवर्तकाल अपरिवर्तित रहता है।
यदि कोई बाह्य बल कार्यरत नहीं हो तो द्रव के बूंद का आकार नियंत्रित होता है द्रव के तल तनाव द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। नीले वर्ण के साथ अन्य किस वर्ण को मिलाया जाए कि श्वेत वर्ण प्राप्त हो? पीला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। इसका मैंने डिटेल के साथ ही बताया था। R B G, R B G, R B G, M Y C, cyan या फिर पीकॉक ब्लू मान लीजिए, चलिए वाई एम सी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा? वाइट हो जाएगा। सभी के सभी यहाँ करके जरूर मिलेंगे, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है सिक्सटी टू नंबर, एक परमाणु की मुख्य क्वांटम संख्या किसको निरूपित करती है? एक परमाणु की मुख्य क्वांटम संख्या किसको निरूपित करती है? कक्षीय वेग को। परमाणु भट्टी में न्यूट्रॉनों के अवशोषक के रूप में प्रयुक्त होता है। परमाणु भट्टी में न्यूट्रॉनों के अवशोषक के रूप में अवशोषक के रूप में प्रयुक्त होता है कैडमियम छड़, मंदक के रूप में ग्रेफाइट और भारी जल। अपक्रिया के बाद उत्प्रेरक के, अपक्रिया के बाद उत्प्रेरक के एक निष्क्रिय, अपक्रिया के बाद उत्प्रेरक के। सिक्सटी फोर नंबर प्रश्न है, संगठन तथा भार दोनों अपरिवर्तित रहते हैं। अपक्रिया के बाद उत्प्रेरक के संगठन तथा भार दोनों अपरिवर्तित रहते हैं। आवर्त सारणी के सभी आवर्त के अंत में एक निष्क्रिय गैस है। आवर्त सारणी के सभी आवर्त के अंत में एक निष्क्रिय गैस है। निष्क्रिय गैस छः। मेंडलीफ के आवर्त सारणी के तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? मेंडलीफ के आवर्त सारणी के तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? तो यह है परमाणु भार, option number B. Plaster of Paris जिसके गर्म करने से बनता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस जिसके गर्म करने से बनता है, क्या बनता है? Gypsum. C S O four into two H two O, gypsum का C A S O four two H two O. जल में अस्थायी कठोरता होती है, इसे भी मैंने काफ़ी डिटेल से बताया है। जल में अस्थायी कठोरता कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट के कारण। माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य क्या है? तो यह है श्वसन क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, डायनासोर क्या थे? मेसोजोइक सरीसृप। ये तो हम लोग का टेस्ट हो गया। अस्थि का मुख्य घटक है, अस्थि का मुख्य घटक कैल्शियम फास्फेट है, 54%। कौन सा प्रोटीन? ओसिन प्रोटीन अस्थि में पाया जाता है। एक हीमोफिलिक पिता तथा समान माता द्वारा उत्पन्न पुत्री होगी। एक हीमोफिलिक पिता तथा समान माता द्वारा उत्पन्न पुत्री होगी। वाहक मोचक हार्मोन उत्पन्न होते हैं। मोचक हार्मोन उत्पन्न होते हैं हाइपोथैलेमस द्वारा। हाइपोथैलेमस द्वारा। मस्तिष्क से तंत्रिका आवेशों का संवहन निम्न तंत्रिका द्वारा होता है। मस्तिष्क से तंत्रिका आवेशों का संवहन निम्न तंत्रिका द्वारा होता है, तो यह होता है मोटर नर्व्स के द्वारा, option number B. Question number seventy five, Newton गति के द्वितीय नियम से प्राप्त होती है बल की माप। बल की माप, ऑप्शन नंबर बी।
द्वितीय नियम से बल की माप। बल की परिभाषा न्यूटन के प्रथम गति के नियम से, ऑप्शन नंबर ए सर बता रहे हैं, ध्यान रखिएगा। हिंदी का क्वेश्चन दिया गया है विलोम शब्द छांटने के लिए। गुप्त, गुप्त का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? प्रकट। गुप्त का विलोम शब्द प्रकट। आयोजन का विलोम शब्द क्या होगा? आयोजन का आंसर हो जाएगा वियोजन, ऑप्शन नंबर सी। इसका डिस्कशन सर ने नहीं करवाया है, मैंने जो प्रैक्टिस सेट लगाया है उसी में से आंसर मैं देख के बता रही हूँ, देखिएगा। नेक्स्ट है फिल करना है। सरकारी कर्मचारियों को चाहिए कि वे उचित आवेदन करें, उचित रूप से आवेदन करें। यहाँ पे क्या फिल होगा? उचित विचार से, उचित अधिकार से, उचित प्रकार से या फिर माध्यम से। उचित प्रकार से, ऑप्शन नंबर उचित माध्यम से आवेदन करें, ऑप्शन नंबर डी होगा, उचित माध्यम से आवेदन करें। डाकू अपने कृत्यों के कारण कुख्यात हैं, सुख्यात हैं, ख्यात हैं, अभिख्यात हैं। डाकू अपने कृत्यों के कारण कुख्यात होते हैं, ऑप्शन नंबर ए। मानक हिंदी से क्या तात्पर्य है? मानक हिंदी से क्या तात्पर्य है? साहित्यिक पुस्तकों की भाषा। भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान किससे होता है? भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान किससे होता है? व्याकरण से। इसमें अब तत्सम छांटना है। तत्सम शब्द का चयन कीजिए। श्यामल, भगत, सुहाग, तुरंग, यह सब में तत्सम जो है यह श्यामल है। पलंग, भात, चोच, भगवान, यह सब में भगवान जो है यह तत्सम है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है तद्भव शब्द का चयन कीजिए। संस्कृति, जिह्वा, नासिका, नंद। मिल गया होगा answer option number C Nand. कंकड़, अनुसंधान, पत्नी, आशा। 85 option number A कंकड़। Find out which part of a sentence has an error. 86 option number C, option number C इसका राइट आंसर होगा two legs, two legs. 87 option number C. 88 option number B. 89 number प्रश्न, 89 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 89 का option number C. 90 number option number D. 91 option number C. 92 option number A, 92 का option number A, 92 option number A. 93 option number D, option number D, 93 का answer option number D. 94, 94 का आंसर ऑप्शन नंबर डी। मैं आप लोग को रियली बता दूं, मेरा मैथ जो है वीक है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अगर कुछ इसके बारे में पता रहता तो मैं आप लोगों को बताते चलती। 95 option number D, 96 option number B, 97 option number B, 98 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, 98 का option number D, 99 option number A और लास्ट प्रश्न option number C. I hope यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।